माही का रूप अचानक से बदल गया था और उसके इस रूप को देखकर सभी लोग हैरान थे साथ ही उसकी आवाज भी अब भयानक हो गई थी जिस कारण सब चौंक गए थे तभी काशी जी चान्नी की ओर देखते हुए बुले ये क्या हो रहा है? माही, ये कैसे? कहते कहते, वो हैरानी से रुप गए तभी चान्नी भी बुली जिस तरह से आप भी सोच में पढ़ गए हैं, हमें भी कुछ समझ नहीं आ रहा कि माही ये कैसे कर रही है? मेरे खायाल से आत्माओं के दुनिया में रहने के कारण उसकी आत्मा कुछ ज्यादे ही विक्सित हो गई होगी जो आए एक तरफ काशी जी और जान्नी, पहीं दूसरी तरफ वीर सिंग, जेतन, मातंड़ जी भी माही के इस रूप को देखकर हैरान थे उदर अजनात माही की चेतावनी सुन, थोड़ा सहम तो गया था लेकिन इस तरह के दुश्यों उसके लिए कुछ नए नहीं थे तो थोड़ा आगे आया, और जोड़ से चिलाते हुए, खोनी बधू की आवाज में बोला कौन है तो तो, तो कोई साधारन मनिश्य तो नहीं लग रही तो अगर तु कोई आत्मा है तो फॉरण इस शरीर को छोड़ दे, वनना इस शरीर के साथ साथ मैं तेरा भी अंत कर दूँगा ये सुनना ही था कि माही फिर बद्ली होई आवाज में, खुस्से से चिलाई लगता है अजरनात, तुमने मेरी चितामी नहीं सुनी थी मैंने कहा था कि पहली और अंतिम चितामी है ये मेरी, पर अगी कप परिणा भूपत में को तयार ही रहना क्योंकि मैंने सच्चनों के भाती तुझे अप्रेब का चायों का एक अवसर अवश्य दिया था मिधन लगपार ही दुच्छे से राक्षस को किसी तरह की चेतावनी क्या वश्यक्ता है तेरे जैसे दुश्यों का तो अंतिहीं होना चाहिए जो अब हो मैं करोगी माही की इस बात पर अजनात हसते हुए बोला अब सर और मुझे जिनकी तुम मदद करने आई है जरा एक बार उनकी हालत दीक जब इतने लोग मिलकर भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाए तो तू मेरा क्या बिगाड़ लेगी तूने मेरी तुलना एक राक्षस से की है लेकिन फिर भी अब मैं तुझे दोबारा एक शिकार करने दे नहीं तो ना चाहते हुए भी मुझे तुझ पर वार करना होगा यह सुनते ही माही को मुझसा आ गया वो थोड़ा और उपर हवा में आ गई और अपने दोनों हाथ हवा में फैला कर जोर-जोर से घूमने लगी उसके इस तरह से घूमने के चलते वहां एक सामान को अपने केंद्र की ओर खींच रही थी अचानक ही एक तीज आंधी कजोंका आया जिसके एक ठपेड़े ने चीतन और उसके पक्ष के लोगों को उस चक्रवात रूपी दूफान से दूर कर दिया अभी उस दूफान ने अपना विक्राल रूट धारन भी नहीं क का तभी माही सोर से चलाते हुए बोली अजरनाथ ये दूफी आरम हुआ है पेलफानों का हिस्सा कुछ बहुत बागी है मैं अपने साथ और अपने लोगों के साथ हुए हर कुप्ली का भंकता तो उससे आवश्रू की इतना कहते हुए उसने सोर से अजरनाथ को अड़ाते हुए फैंक दिया अजरनाथ कराते हुए बोली खेल अच्छा था तूने मुझे चोट पहुच आई इसकी सजा तेरे ये लोग भोगतेंगे और साथ में तू भी मैं एक बार तेरी आत्मा को काली दुनिया से बांध दूंगा और फिर देखता हूं वहां से दूब बाहर कै मैं से आती है वो तूफान अचानक थामा और जोर की आवाज आई हमेरा भी तुम्हें सुधरने का मौका विलना चाहिए लेकर माही ने इतना कहा और देजी से अजनाथ क्यों राते हुए उसे जोर से ठका देते हुए दूर ठैक दिया और उसकी सीने पर पैर रखकर अजनाथ में तुरंत ही खोनी वधू के जरीए माही पर हमला करवा दिया और खड़े होकर जोर से चिलाया दूर हट मुच्छ से लड़की इसके बाद अजनाथ खोनी वधू को पूरी तरह से कंच्रोल करके माही पर हमला करवाने लगा खूली बदूने हवा की से लिए खोश में आओ, क्या तुम्हारी आपका कि एबर इस दुष्ट की कुलाम ही करने के बढ़ी हैं? जहां तक मुझे लगाद है, तुम्हारी लड़ाई तो बस मुच्छ की प्राप्टी ही दे लिए थी, तरह क्यों आप मैं समा पन इस पापी को सौंप दिया माही की बातों का खोनी वधू पर कोई असर नहीं हुआ, और डाजरनाप ने उसके जरीए माही पर विज्वी के जरीए हमला किया, तब माही बुली, ठीक है तो, तुम्हारी चैस मुझी इतना कहते हुए, माही ने सफेद्रन के तेज पुझली, जिसका प्रभाव और साधरन था, आस्मान से सीरे खोनी वधू पर किरा दी, जिसके कारण एक तेज धमा का हुआ और सारा का सारा महौल एक सफेद रोशनी से भर उठा, जिब रोशनी खत्म हुई, तो खूनी वधू कहीं दूर बेहोश पड़ी थी, और अजरनाथ पूरी तरह घायल होकर, कहीं और, उसके हालत खराब हो जुगे थी, वो अब उच्छुपी नहीं पा रहा था इसके बाद माही अबा से सीरे जमीन पर आ गए, और चेतन की पास पहुँच गई, सभी लोग उसे ही देख रहे थे, जो काम पिछले तीन-चार घंटों में, वो लोग मिलकर भी न कर पाए, माही ने दस मिनिट में ही कर दिया, उधर माही ने चेतन को छुआ, तो उसे हलका जटका लगा, लेकिन वो पूरी तरह ठीक हो गया, वो अपना सिर पकड़ते हुए उठकर यहां वहाँ देखने लगा, वो हैरानी से अपने आपको देखते हुए बोला, माही, ये तुमने क्या किया, और कैसे हुआ ही सब, ठीतन खड़ा हुआ, और हैरानी से आसपास हैं लगा, और बोला, शायद मैंने कुछ मिस कर दिया, आखेर, कैसे हुआ ये माही, बताओ तो, जैसे उसने अपने घावों को देखा, तो वो पूरी तरह से हैरान था, वो माही की और देखते हुए बोला, आखेर, इतनी जल्दी मेरे घाव कैसे भर गए, ये कैसे था, तभी माही मुस्कुराते हुए बोली, हर्श, मैं तुम्हारी मदद के लिए तो हमेशा तयार रहूंगी, तुम्हारे कारण ही मैं यहां दोबारा आपाई हूँ, ये संतही चान्नी और जेतन दोनों चौंक गए, वो दोनों हैरानी से एक दूसरे को देखने लगे, हा आखे चल क्या रहा है, इस इंचान्नी हाथ के इशारे से उन्हें रुखने का कहते हुए बोली, एक फरेट रुखे, पता चल जाएगा, दूसरी तरफ, माही के मूँ से हर्श सुनकर, चेतन हैरानी वाली खोशी से बोला, अरे, तुम माही नी तुम तो चित्रलेखा हो, च अही पैचाना हर्श, इसके बाद चित्रलेखा दुबारा कंभीर होकर बोली, चेतन, आप सभी को यहां से चले जाना चाहिए, क्योंकि वह दुश्वरा नहीं है, और नाहीं खोनी वदू को कुछ हुआ होगा, और एक सुझाओ, जितनी जल्ती हो सके, जन्मृत्यू द्व इस कलश की जरूरत पढ़ सकती है, तभी काशी जी की यह बात समकर चित्रा दुबारा बोली, मुझे समझ नहीं आता कि मैं आपको क्या कहकर बुला सकती हूं, पर जो माही कहती है, मैं भी वही कहूंगी, इसके बाद चित्रा ने कहा, पापा, बात यह है कि यदि आप ने इस कलश की आत्माओं को इस्तमाल किया, तो काली शक्तियां आप से हर जाने के तौर पर आपका शरीर ही माग लेगी, और हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यही नियती का नियम है, पर काशी जी जेतन और बाकियों से नजरे चुरा कर बोले, लेकिन फिर भी, जि सभी लोग उसकी ओर देखने लगे, जंगल के रास्ते पर जहां से खूनी बधू आई थी, कुछाद वहीं बेहोश पड़ा हुआ था, अपने भाई की आवाज सुन, कुछाद को होश आ गया, लेकिन जैसे उसकी आँख खुली तो बगल में, खूनी बधू बेहोश कुपत भी खूनी वदू का चहरा देख, एक फल के लिए तर गया, और कुछाद को वहाँ से उठा कर वापस घर की ओर लाने लगा, तभी एका एक, अजनात घायल अवस्था में खड़ा हुआ, और कुपत और कुछाद को देखते हुए बोला, अरिन नालाय को, वहां क्या कर रहे हो, जाओ, खत्म कर दो सबको, जैसे ही आवास चित्रा के कान में बढ़ी, तो चित्रा तुरंट उड़कर उनके सामने आकर खड़ी होगी, और उन दोनों को हवा में उड़ाने लगी, वो दोनों सोर-जोर से चीख रहे थे, हरे, हमें कुछ मत करो, हम उसके साथ नह चित्रा उन दोनों को हवा में उठाते हुए, अजनात की ओर देख कर बोली, अजनात, अपनी हार माद लो, वारना हम लोगों को चान से मादेंगे, चित्रा की चीतावनी का अजनात पर कोई असर पढ़ने वारा नहीं था, वो अपने कपड़े जटकते हुए उड़कर मार दो, मार दो उन दोनों को, वैसे भी, वो अब मेरे किसी काम के नहीं है, इस अंतही कोशाद और कूपत दोनों माई उसी से एक तूसरे को देखने लगे, तभी चीतन चिलाते हुए आगे आया, नहीं चित्रा, छोड़ दोन है, वो तो बस अजनात की कट-पुट लिया ह जैसे ही चित्रा ने उन दोनों भाली को नीचे उतारा, तो जीतन फौरण उन दोनों के पास चला आया, और कूपत के कंधे पर हाथ लगते हुए बोला, मुझे तो तुम समझदार लगते हुँ, फिर इस पापी की जाल में भसकर गलत रासे पर क्यों निकला है, इस उनते ह मैं तुम्हें समझाने का प्रयास तो किया था, पर तुमने हमारी बात ही नहीं सुनी, आज परिणाम तुम लोगों के सामने है, वो जो तुम्हारे बाजू में खड़ी है, कभी भी तुम्हें मार सकती है, लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे, तब काशी जी आगे आकर बोले, ज हमारी अंधभक्ती आज हमारी जान ने लेती, लेकिन आप भरे लोग हैं, इतना कहते हुए, वो दुनों भाई वहां से जाने लगे, कुपत कुषाद को साहरा देते हुए ले जा रहा था, एक आए कुपत मुड़ते हुए बुला, हमें पता है कि हमने बहुत से पाप किये हैं, यह हमारे काम किसी और से करवा कर, उनकी जिन्दकी बरबात करें, इससे अच्छा यही होगा, कि इसका अंत कर दिया जाए, ग्याद रखे कि काली शक्तियों का अंत काली शक्ति ही कर पाईगी लिए, इतना कहकर उदोरों वहां से चले गए, उन दोरों की बाते सुनकर गायल अवस्था में बैठा अजनाथ, धीरे से बड़बडाते हुए बोला, नमक खराम कहीं के, वो यह कही रहा था कि तभी खूनी वधु भी औरते हुए सामने चली आई, उसे देखते हुए अजनाथ जोर से चिला कर बोला, खूनी वधु, खत्म कर दे उन दोरों भाई दूसी तरफ, अजनाथ को वापत खड़ा होते देख, काशी जी, चेतन के कंधे पर हाथ रख, धीरे से खूने, चेतन, बस, अब इस अजनाथ का अंत समय आ गया है, खोल दो से, चेतन ने भागते हुए आत्मावाले कलश को उठा लिया, अजनाथ ये देखकर घबरा गया और मन ही मन कुछ शब्दों को बरबर आने लगा, दो भी चेतन ने उस आत्मावाले कलश को खोल दिया, चारू तरफ, साफ मौसम में बादल चाने लगे, और तरह तरह की हसनी की आवाजे, पूरे माहौल में गूजने लगे, सब तरफ एक तूफान जैसा आने लगा, ये जाननी मारतंड़ जी और बीर सिंग उस जगह से दूर हो गए, उसी समय, काशी जी ने दूनों हाथ हवा में उठा गए, मन ही मन, कुछ मंत्रों को पढ़ा, तो बुद सारा पारा साया, काशी जी के शरीव में आकर समा गया, जैसे ही काशी जी ने अपनी आँखे खोली, त उनकी आँखे पूरी तरह से काली हो चुकी थी, उन्होंने बिना एक पल के दीरी किये, उस काली शक्ति का प्रयोग अजनात के उपर कर दिया, अजनात ने मन ही मन मंत्रों की प्रभाव से बचने की कूशिश की, लेकिन काशी जी का हमला, किसी तीर के समान, अजनात की शरी प्रभाव इतना ज्यादा था, कि जैसे उन्होंने बीर सिंग की तरफ देखा, तो बीर सिंग भी पूर जाकर गिर गया, असल में वो शक्तियां काशी जी पर ही प्रभाव बनाने लगी थी, लेकिन काशी जी ने हिम्मत की और खुद के अंतर्मन को तुबारा जागने कर द दिया, दूसरी तरफ अजनात पूरी तरह से खायर हो चुका था, उसकी शरीर पर हर जगा घाव हो चुके थे, तब ही चेतन पीर सिंग को उठाते हुए बोला, पीर सिंग, लगता है हम जीत गए, हम लोगों में मिलकर अजनात को हरा दिया, लेकिन अजनात ने एक बार भे कर गया, खूनी वधु को इस तरह अजनात पर हमला करते देख, सब लोग तंग रह गए, सब लोगों का ध्यान सिर्फ अजनात पर था, लेकिन किसी ने भी काशी जी की ओर नहीं देखा, तभी एक आएक जब चान्नी की निजर उन पर पड़ी तो उसने देखा, काशी जी क वाकई ये अजनात की हार थी, और क्या काशी जी काली शक्तियों के प्रभाव को कम कर पाएंगे, जाननी के रिए संते रहे, खूनी वधु